हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है यार कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे चैनल के बारे में बताने वाला हूं जो कि रियल क्राइम केसेस को कवर करती हैं। तो अगर आपको horror stories सुनने के साथ ही साथ रियल क्राइम स्टोरीज भी सुनना पसंद है तो आप इनके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इनके चैनल का नाम है पूजा पशुपति। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इनके चैनल का लिंक दे रखा है, आप वहां पर जाकर इनके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और आपको सच बता रहा हूं कि इनके चैनल पर ऐसी ऐसी क्राइम केसेस सुनने को और देखने को मिलेगा जो आपने अपनी लाइफ में कभी देखा या सोचा नहीं होगा। तो जल्दी से जाओ और इनके चैनल को सब्सक्राइब करो। तो चलिए दोस्तों, सुनते हैं आज की ये डरावनी कहानी। किरण अपने कमरे में एक कोने पर बैठी हुई सिसक सिसक कर रो रही थी, मानो वो किसी चीज से बहुत ज्यादा डरी हुई हो। उसके हाथ से खून बह रहा था और पास में ही कांच के कुछ टुकड़े भी पड़े हुए थे जिसमें उसका खून लगा हुआ था। कमरे में बिल्कुल अंधेरा था। किरण घड़ी को निहार रही थी और उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। फिर घड़ी में बारह बज गए और अचानक वो जोर जोर से चिल्लाने लगी, माँ, माँ बचाओ, माँ, पापा। इतने में ही किसी ने जोर जोर से उसके कमरे के खिड़की को खटखटाना शुरू कर दिया और वो और जोर से चिल्लाने लगी। तभी दरवाजे से किसी की आवाज आई, किरण, किरण, दरवाजा खोल किरण। वो उसकी माँ सुलेखा थी। किरण इतनी डरी हुई थी कि वो दरवाजा खोलने के लिए भी नहीं उठ पा रही थी। इतने में ही उसे कमरे के कोने में किसी की परछाई दिखी और वो रो रो कर बोली, चले जाओ, चले जाओ यहां से, मैं, मैंने कुछ भी नहीं किया, चले जाओ। दरवाजे पर सुलेखा जोर जोर से दरवाजा पीट रही थी। किरण ने रोना बंद किया और दरवाजा खोलने के लिए उठी, लेकिन तभी उसके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसने उसका दिल दहला कर रख दिया। एक लड़की जिसका आधा शरीर गायब था, वो सिर्फ अपने हाथ के बल पर चलते हुए उसके करीब आने लगी। उस लड़की के बाल आगे की तरफ आ रहे थे जिससे उसका आधा चेहरा ढका हुआ था। वो लड़की अजीब तरह से हंसी और बोली, किरण, अपनी बहन से नहीं मिलोगी? आजा आजा, मेरे गले लग जा। फिर अचानक न जाने किरण को क्या हुआ कि उसका सर घूमने लगा, सांस तेज होने लगी, उसके रोंगटे खड़े हो गए और फिर अचानक वो पागलों की तरह जोर जोर से चिल्लाने लगी, खुद को ही खरोचने लगी, अपने बाल खींचने लगी और फिर फिर उसने अपना ही सर दीवार पर पीटना शुरू कर दिया। वो बोलने लगी, चली जा यहां से, चली जा, मैं मार लूंगी खुद को, चली जा यहां से।
उसके सर से खून बहने लगा, लेकिन वो रुकी नहीं। वो लड़की हंसने लगी और अचानक न जाने कहाँ गायब हो गई, बिल्कुल किसी साये की तरह। तभी कमरे का दरवाजा खुला और कुछ लोग कमरे में दाखिल हुए। उन्होंने किरण की हालत देखी और उसे रोकने की कोशिश की। इतने में ही किरण बेहोश हो गई। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि किरण के साथ आखिर हो क्या रहा था, तो चलिए मैं बताता हूं। इस कहानी की शुरुआत होती है इस हादसे के एक महीने पहले। किरण के घर से जोर जोर से रोने की आवाज सुनाई दे रही थी। उसके घर पर एक आदमी की लाश सफेद चादर से ढकी हुई थी और एक औरत उसके सीने में सर रखकर जोर जोर से रो रही थी। उस औरत का नाम था मधु। मधु ने रोते हुए कहा, मुझे छोड़कर चले गए, मैं अकेले कैसे जीऊंगी अब, कहाँ जाऊंगी? अरे क्या पाप किया था मैंने जो मुझे ये सजा मिली, किसके सहारे जीऊंगी अब मैं? इतने में किरण उसके पास आई और उसके कंधे पर हाथ रखकर बोली, बुआ ऐसा मत कहिए, फूफा जी अब लौट कर तो नहीं आएंगे, लेकिन ये भी तो सोचिए कि जीते जी उन्हें कितनी तकलीफें मिल रही थी, उससे उन्हें छुटकारा मिल गया। तो मधु ने कहा, हाँ बेटा, बीमारी की हालत में बड़े तकलीफ में थे ये, लेकिन अब मैं किसके सहारे जीऊंगी? तो किरण ने कहा, अरे हम हैं ना बुआ, आप चिंता क्यों कर रहे हो? आपके तीन तीन भाई हैं, हम लोग हैं, अरे हम भी तो आपके बच्चों की तरह ही हैं ना। मधु ने रोते हुए उसे गले लगा लिया और कहा, तुम लोग ना होते तो पता नहीं क्या होता मेरा, बड़ी भाग्यशाली हूं मैं जो मुझे ऐसा परिवार मिला। किरण के पिता अखिल ने कहा, दीदी, जीजा जी के अंतिम संस्कार का समय हो गया है, अब इन्हें शमशान ले जाना होगा। मधु खड़ी हो गई और अपने पति के लाश से दूर हो गई। उसके पति की लाश को शमशान में ले जाया गया और उनका अंतिम संस्कार हो गया। उसी रात किरण मधु के कमरे में गई, जो पति के मौत के कारण सदमे में बैठी हुई थी। किरण ने कहा, बुआ लो खाना खा लो। मधु ने कहा, नहीं बेटा, मन नहीं है। तो किरण ने कहा, अरे बुआ ऐसे कैसे चलेगा, अरे जाने वाले तो चले गए, उनके लिए आप जीना तो नहीं छोड़ सकते हैं ना। अच्छा ठीक है बुआ जी, आप उठिए, हाँ चलिए अब खाना खा लीजिए। अब मैं मानती हूँ कि ठीक है आपको बहुत तकलीफ हुई है, लेकिन आप मेरा विश्वास करिए कि कुछ दिनों में आपका ये दर्द भी कम हो जाएगा।
मधु ने कहा, जानती है मुझे अब शांति मिल रही है ये सोचकर कि अब वो सभी तकलीफों से दूर हैं और बेहतर जगह में हैं, वरना उनकी अजीब सी बीमारी उन्हें रोज तड़पाती थी। रात रात भर दर्द में तड़पते थे वो। खाना खाते ही खून की उल्टी हो जाती थी और शरीर पर तो न जाने कैसे फफोले से पड़ने लगे थे जो भयानक दर्द देते थे। डॉक्टर भी तो इलाज नहीं कर पा रहे थे उनका, उनकी बीमारी ही समझ नहीं आ रही थी। लेकिन अब उन्हें कोई भी दर्द नहीं होगा, वो अब सारी परेशानियों से दूर हो गए हैं। किरण ने कहा, हाँ बुआ, इसी बात पर तुम्हें खुश होना चाहिए। लो अब खाना खा लो। मधु ने खाना खाना शुरू कर दिया और किरण वहां से अपने कमरे में चली गई। उसके दो दिन के बाद अखिल अपने दो भाइयों जिग्नेश और गिरीश के साथ बैठा हुआ था। जिग्नेश ने कहा, अब क्या दीदी यहीं रहेगी? तो अखिल ने कहा, अरे तो और कहाँ जाएगी वो, जीजा जी के अलावा उनका और कोई नहीं था, कोई औलाद भी नहीं है जो उनकी जिम्मेदारी ले सके, अब वो हमारी जिम्मेदारी है। तो जिग्नेश बोला, वो यहाँ पे है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जमीन का क्या, क्या उन्हें जायदाद में हिस्सा भी दोगे? गिरीश ने कहा, अरे उन्हें क्यों मिलेगा हिस्सा? भैया अगर आप ऐसा सोच रहे हो ना तो भूल जाओ। अखिल ने कहा, अरे यार तुम लोग शांत रहो पहले, तुम लोग चिंता मत करो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जायदाद के केवल तीन हिस्सेदार हैं और वो हम तीनों हैं बस। और मधु दीदी को जमीन जायदाद का लालच भी नहीं है। अरे वो तो यहाँ रहकर हमारे एहसान तले दबे रहेगी, देखना। और वैसे भी पिताजी की वसीयत के हिसाब से उनके बच्चों को जायदाद का हिस्सा मिलना था, लेकिन उनकी तो कोई औलाद है ही नहीं, तो सारी जायदाद तो हमारी ही हुई ना। जिग्नेश ने कहा, ठीक है ठीक है, फिर अगर ऐसा है तो कोई दिक्कत नहीं है। तभी अखिल का बेटा मयंक और किरण, जिग्नेश का बेटा नरेंद्र और गिरीश की बेटी सीमा भी उनके पास गए। नरेंद्र ने कहा, ताऊ जी वो हमें आप लोगों से इजाज़त चाहिए थी। तो अखिल ने कहा, किस बात की इजाज़त? नरेंद्र ने कहा, ताऊ जी वो क्या है ना कि हम चारों ने कैंपिंग का प्लान बनाया है, तो क्या हम जा सकते हैं? जिग्नेश ने कहा, अरे अभी अभी तो आए हो शहर से और फिर से बाहर जाना है। गिरीश ने कहा, अरे ये लोग कौन सा हमेशा के लिए जा रहे हैं, आ जाएंगे कुछ दिनों में, जा, जाओ बेटा तुम लोग मौज करो। सारे बच्चे काफ़ी खुशी खुशी वहां से चले गए। अखिल ने कहा, अच्छा ही है, बच्चे कम से कम ऐसे माहौल से दूर रहेंगे। अब पता नहीं दीदी जीजा जी की मौत का कब तक गम मनाती रहेगी। जिग्नेश ने कहा, अरे उन्हें और काम ही क्या है भैया, जब देखो तब बस कमरे में बैठ के आंसू ही बहाती रहती है। खैर छोड़ो, कुछ दिनों में अपने आप ही ठीक हो जाएगी ये।
ये कहकर जिग्नेश चला गया और अखिल और गिरीश भी अपने काम में व्यस्त हो गए। अगले ही दिन चारों बच्चे कैंपिंग के लिए चले गए और घर में अखिल, गिरीश, जिग्नेश और उनकी पत्नियां सुलेखा, तेजस्वी और संपदा रह गए थे। पिछले कुछ दिनों से मधु अपने कमरे से बाहर नहीं आ रही थी, तो संपदा रात को उसके लिए खाना लेकर गई, लेकिन उसने देखा कि दरवाज़ा अंदर से बंद था। संपदा ने दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। संपदा ने कहा, मधु दीदी, मधु दीदी, दरवाज़ा खोलिए, खाना लेके आई हूं आपके लिए। इतने में ही कमरे का दरवाज़ा खुला और संपदा ने मधु को सामने खड़े हुए देखा, जो बेहद कमजोर लग रही थी। उसकी आंखों के नीचे काले गड्ढे पड़ गए थे और चेहरा भी पीला पड़ गया था। अचानक वो जोर जोर से खांसने लगी। संपदा ने कहा, दीदी क्या हालत बना ली है आपने अपनी, आप ठीक तो हैं? मधु ने खांसते हुए कहा, वो <coughs> वो क्या है ना कि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है, वैद्य के पास जाना पड़ेगा लगता है। ये सुनकर संपदा ने मन में सोचा, लो अब इनकी बीमारी का खर्चा उठाओ। कहा था मैंने उनसे कि इन्हें इनके घर भेज दो, लेकिन नहीं। संपदा ने मधु से कहा, को, को, कोई बात नहीं, मैं इनसे कहती हूँ कि आपको वैद्य के पास ले जाए। मधु ने हाँ कहा और संपदा गिरीश के पास गई। उसने गिरीश को कहा कि वो मधु को डॉक्टर के पास ले जाए, लेकिन गिरीश ने कहा कि वो बहुत व्यस्त है, जबकि वो बस आराम से सोया हुआ था। इसी तरह अखिल और जिग्नेश ने भी बहाना बना दिया। तब मधु ने कहा, कोई बात नहीं, रहने दो, पास में ही रहते हैं वैद्य जी, उनकी दवाई से ही ठीक हो जाऊंगी मैं, मैं जाकर आती हूँ। इतना कहकर वो चली गई और रात के करीब दो से तीन बजे के बाद वो घर वापस आई और फिर दो दिनों में ही उसकी तबीयत पहले से ठीक हो गई और वो कमरे के बाहर भी आने लगी। सारे घर वाले साथ में बैठकर नाश्ता कर ही रहे थे कि तभी उनके घर पर किसी ने दस्तक दी। सुलेखा ने जाकर दरवाज़ा खोला और जो उसने देखा वो देखकर वो जोर से चीख पड़ी। उसकी चीख सुनकर सारे घर वाले दरवाजे पर पहुंचे और सबको एक बड़ा झटका मिला। उनके सामने अखिल के बेटे मयंक की लाश पड़ी हुई थी। अखिल और सुलेखा वहीं पर जम से गए और बाकी सब मयंक का नाम पुकार पुकार कर रोने लगे। जिग्नेश ने नरेंद्र का कंधा पकड़कर जोर से हिलाया और पूछा, अरे कैसे हुआ ये? तुम लोग कैंपिंग पर गए थे ना, फिर ये कैसे हुआ? तो नरेंद्र ने रोते हुए कहा, पा, पापा, हम हम पास के जंगल में गए थे। वहां जाकर सोचा कि सोचा कि थोड़ा सा शिकार कर लें, लेकिन जंगल में मयंक काफ़ी अंदर चला गया और, और जब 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 हमें मिला तो तो ये मर चुका था। पता नहीं इसे क्या हो गया पापा। किरण की हालत बहुत बुरी थी क्योंकि उसने अपने सगे भाई को खो दिया था। मधु भी सदमे में लग रही थी। उस दिन मयंक की लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल में ले जाया गया और पोस्टमार्टम में पता चला कि उसकी मौत दम घुटने के कारण हुई। किसी को समझ नहीं आया कि ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि जहां उसकी लाश मिली थी वो भी तो खुली जगह ही थी। मयंक का अंतिम संस्कार किया गया। उसकी मौत के बाद सुलेखा तो बिल्कुल बदल गई। वो भी खुद को कमरे में बंद कर कर रहने लगी। सबका बुरा हाल था, इसलिए सारी जिम्मेदारी मधु ने ले ली। वो अखिल के पास गई और बोली, अखिल बस कर अब, कब तक ऐसे तुम लोग उदास रहोगे? मुझे देख, मैंने भी अपने पति को खो दिया, लेकिन तुम लोगों के सहारे तो जी रही हूं ना। तुम लोगों को भी सब कुछ भुलाकर आगे बढ़ना होगा। तो अखिल ने कहा, हाँ दीदी, तुम सही कह रही हो, समय के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन देखो ना, पंद्रह दिनों के अंदर ही हमारे घर में दो दो मौतें हो गई। बड़ा दुखद है ये। मैं सोच रहा हूं कि एक बार घर में शांति के लिए हवन करा लें। मधु ने कहा, हाँ सही सोचा, तेरहवीं के बाद तुरंत हवन करवा लेना। फिर मयंक की तेरहवीं भी हो गई और अखिल ने घर में शांति का हवन रख लिया। उस दिन सब हवन की तैयारी में व्यस्त थे। किरण और सीमा भी हाथ बटा रही थी। जल्द ही हवन का समय भी हो गया और सब लोग हवन कुंड के पास बैठ गए। ब्राह्मण लोगों ने हवन करना शुरू कर दिया। करीब एक घंटे तक हवन लगातार चलता रहा, लेकिन अचानक फिर हवन कुंड की आग बुझ गई। ये देखकर सारे ब्राह्मण हैरान रह गए। फिर उन्होंने काफी कोशिश की, लेकिन उसके बाद भी आग वापस से नहीं जली, जो उनके हिसाब से बड़ा ही अशुभ संकेत था। फिर ब्राह्मणों ने वापस से लकड़ियां डालकर आग जलाने की कोशिश की, लेकिन अजीब बात थी कि वो लकड़ियां भी आग नहीं पकड़ रही थी। अखिल ने पूछा कि क्या हुआ महाराज जी? ब्राह्मणों ने कहा, कुछ भी ठीक नहीं है यहाँ। मधु ने कहा, अरे अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, जरूर लकड़ियां ठीक नहीं होंगी, आप नए हवन कुंड में फिर से हवन शुरू कर दीजिए। उसके बाद वैसा ही किया गया। हवन कुंड बदला गया और नई जलाऊ लकड़ियां लाई गई। फिर ब्राह्मणों ने फिर से पूजा शुरू की। वो हवन तीन घंटों तक चला और उसके बाद ब्राह्मण भोज की तैयारी शुरू हो गई। सारे ब्राह्मण भोज के लिए बैठ गए। सीमा और किरण खाना परोसने लगे। सारे ब्राह्मणों ने खाना खाना शुरू किया।
लेकिन तभी एक ब्राह्मण के मुंह में कुछ अजीब सी चीज आ गई और उसने वो चीज अपने मुंह से निकाल कर देखी तो उसके होश उड़ गए। उसके मुंह में एक छोटा सा मांस का टुकड़ा था। फिर उसके मुंह में कुछ और भी था और जब उसने उसे भी निकाला तो देखा कि वो छोटी सी हड्डी थी। उस ब्राह्मण के गुस्से का कोई भी ठिकाना नहीं था। उसने अखिल को पुकारा, अखिल, मूर्ख मानव, ये क्या किया तूने? सारे घर वाले दौड़कर वहीं पर इकट्ठा हो गए। अखिल ने पूछा, कि, कि क्या हुआ महाराज जी? ब्राह्मण ने वो मांस का टुकड़ा और हड्डी दिखाते हुए पूछा, ये क्या है? तूने मेरा धर्म भ्रष्ट कर दिया। एक ब्राह्मण के साथ ये करने का मतलब जानता है? मेरा श्राप लगेगा तुझे। तू और तेरा परिवार कभी खुश नहीं रहेगा। कोई फल नहीं मिलेगा तुझे इस हवन का, और तुझे बर्बाद होने से कोई भी नहीं बचा पाएगा। अरे ऐसी मौत मरोगे तुम लोग कि कोई तुम्हारी लाश को भी आग नहीं लगाएगा। चलो यहां से सब, अनर्थ होगा यहां, अनर्थ। ये कहकर सारे ब्राह्मण चले गए। अखिल ने घर की सारी औरतों को कहा, किससे गलती हुई ऐसी? अरे कहां से आया ये मांस घर में? सच बताओ, किसने किया है ये? तो मधु ने कहा, वो आज का सारा खाना तो सुलेखा, संपदा और तेजस्वी ने बनाया है, और ये लोग ऐसी गलती नहीं कर सकते अखिल, जरूर किसी बाहरी वाले का काम है ये। तो अखिल ने कहा, अरे आज बाहर का कोई आदमी नहीं आया यहां, ये कैसे हो सकता है फिर? सब बर्बाद हो गया। अब पता नहीं ब्राह्मण का श्राप क्या तूफान लाएगा। अखिल गुस्से में वहां से चला गया। मधु ने कहा, भगवान बचाए अब तो सबको। सब निराश होकर अपने अपने काम में लग गए। उस दिन के बाद से उनके घर में कुछ भी ठीक नहीं हो रहा था। उसके कारोबार में कुछ ना कुछ मुश्किल आ रही थी, लेकिन हद तो तब हो गई जब एक दिन अचानक उसके कारखाने में आग लग गई। जब उसे और बाकी सबको इसकी खबर मिली तो सब पागलों की तरह कारखाने की तरफ भागे और पता चला कि उनके बरसों की मेहनत सब बर्बाद हो गई। उस हादसे के बाद जब सब घर पहुंचे तो रात में सबके बीच बातचीत होने लगी। गिरीश ने पूछा, अब क्या करेंगे भैया? इतना पैसा लगा था कारोबार में, सब चला गया। कैसे चुकाएंगे मार्केट का कर्जा और घर कैसे चलेगा? अखिल अपना सर पकड़कर बैठा हुआ था। उसने कहा, मैं कुछ भी नहीं जानता, बाकी क्या होगा मुझे नहीं पता। तभी मधु ने रोते हुए कहा, ये जरूर ब्राह्मण के श्राप की वजह से हो रहा है, अब कुछ भी सही नहीं होगा।
किरण ने कहा, ऐसा मत बोलो बुआ, सब ठीक हो जाएगा और घर चलाने की चिंता मत करो आप, हम कोई नौकरी कर लेंगे। मधु ने कहा, अरे इस छोटे से शहर में क्या ही करोगी तुम? किरण ने कहा, कुछ तो कर ही लेंगे, मैं कॉलेज या स्कूल में बच्चों को पढ़ा सकती हूँ, सीमा भी कर सकती है और नरेंद्र भैया भी तो पढ़े लिखे हैं, वो भी कोई जॉब कर लेंगे। तो अखिल ने कहा, हाँ सही कहा तुम लोगों ने, चुपचाप तो बैठ नहीं सकते हम, लेकिन इतने पैसे भी नहीं हैं कि हम नया कारोबार शुरू कर सके। अब नौकरी करनी ही पड़ेगी, हम भी नौकरी ढूंढने की कोशिश करेंगे। कुछ दिन ऐसे ही बीत गए, लेकिन जल्द ही सीमा और किरण को स्कूल में नौकरी मिल गई और अखिल, जिग्नेश और गिरीश भी एक फैक्ट्री में काम करने लगे। सबको लगा कि धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा, लेकिन ये सबकी बहुत बड़ी गलतफहमी थी, क्योंकि उसके बाद जो हुआ उससे सबकी रूह कांप गई। किरण और सीमा का काम अच्छे से चल रहा था। दोनों ऑटो से घर लौट रहे थे कि तभी अचानक से उनकी ऑटो खराब हो गई और उन्हें बीच रास्ते में उतरना पड़ा। किरण ने नरेंद्र को फ़ोन करके कहा कि वो अपने बाइक में उन्हें लेने के लिए आ जाए, लेकिन नरेंद्र अपने काम में काफ़ी व्यस्त था, इसलिए वो जा नहीं पाया। इस वजह से किरण और सीमा को पैदल चलकर आना पड़ रहा था, क्योंकि उनका घर थोड़े सुनसान इलाके में था और शाम के समय वहाँ कोई ऑटो भी गुजर नहीं रही थी। दोनों बहनें पैदल चलते हुए आ रही थी, लेकिन तभी किरण को ऐसा लगा जैसे कि कोई उसका पीछा कर रहा हो। तभी उसने पीछे पलट कर देखा, लेकिन पीछे कोई भी नहीं था। सीमा ने कहा कि क्यों रुक गई, चलना यार जल्दी। किरण जल्दी जल्दी चलने लगी। फिर किरण को ऐसा लगा जैसे किसी ने पीछे से उसका दुपट्टा खींचा है और वो चलते चलते रुक गई। सीमा ने पूछा, अरे अब क्या हुआ? किरण ने कहा, यार मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरा दुपट्टा खींचा। सीमा ने कहा, वहम हुआ होगा, चल जल्दी चल, बहुत देर हो गई है। दोनों आगे जाने लगे। किरण को आगे बढ़ते समय ऐसा ही एहसास हो रहा था जैसे कि कोई उसके पीछे पीछे आ रहा हो, लेकिन हर बार पीछे मुड़ने पर कोई भी नहीं होता था। तभी वो उस गली तक पहुंच गए जहां से उनका घर बहुत पास पड़ता था। सीमा ने कहा, किरण चल चलते हैं यहां से, जल्दी घर पहुंच जाएंगे। तो किरण ने कहा, नहीं नहीं, भैया हमेशा मना करते थे इस रास्ते से जाने से, बीच में मशान पड़ता है, जानती है ना तू। सीमा ने कहा, अरे क्यों घबरा रही है यार, कुछ नहीं होगा और पंद्रह मिनट के अंदर हम घर भी पहुंच जाएंगे, चल। ये कहकर सीमा किरण को लेकर उस गली में चली गई। किरण को थोड़ा डर लग रहा था। तभी वो लोग मशान के पास से गुजर रहे थे और किरण को कुछ अजीब सी आवाज़ सुनाई थी और वो रुक गई।
सीमा आगे चले जा रही थी क्योंकि उसे पता नहीं चला कि किरण रुक गई थी। किरण को मशान के अंदर से कुछ आवाज आ रही थी। वो आवाज ऐसी थी जैसे कोई धीमी आवाज में कुछ बुदबुदा रहा हो। फिर अचानक से किरण मसान की ओर जाने लगी। जैसे ही उसने मसान की गेट को पार किया, उसके रोंगटे खड़े हो गए। वहां पर हर जगह नारियल पड़े हुए थे। वो उनके बीच से होती हुई अंदर गई। फिर उसे मशान के अंदर एक चिता जलती हुई दिखाई दी, लेकिन वहां आसपास कोई भी नहीं था। चिता के सामने ही उसे कुछ अजीब सी चीजें देखने को मिली। वहां पर एक गोल घेरा बना हुआ था जिसमें पत्तों के ऊपर अजीब सी चीज रखी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी का कलेजा हो। घेरे के चारों ओर शराब की बोतलें रखी हुई थी। ये सब देखकर किरण को बहुत डर लगा। वो वहां से वापस जाने के लिए मुड़ी, लेकिन अचानक उसने जो देखा वो देखकर उसके होश उड़ गए। उसके सामने एक बकरा पड़ा हुआ था। उसका कलेजा वाला हिस्सा कटा हुआ था, आधा शरीर गायब था, आंखें गायब थी, जीभ बाहर की ओर लटक रही थी। ये सब देख के उसे इतना डर लगा कि वो वहां से भाग ही गई। मशान के बाहर उसे सीमा मिली, जो उसके लिए बहुत ही ज्यादा परेशान हो गई थी। सीमा ने कहा, अरे कब से ढूंढ रही थी मैं तुझे, तू अंदर क्या करने गई थी? किरण ने कहा, कुछ भी नहीं, चल चल घर चल। किरण तुरंत वहां से भागते हुए घर जाने लगी और सीमा पीछे पीछे भागने लगी। घर जाते ही किरण ने खुद को कमरे में बंद कर लिया, क्योंकि उस मसान से निकलने के बाद उसे कुछ अजीब सा महसूस होने लगा था। उसे बेवजह ही डर सा लगने लगा था, लेकिन उसने किसी से कुछ भी नहीं कहा। फिर रात के नौ बज रहे थे जब सब लोग खाना खाकर अपने अपने कमरे में चले गए। सीमा अपने कमरे में सोने की तैयारी कर रही थी कि तभी उसके फोन में किसी अनजान नंबर से कॉल आने लगा। सीमा ने जैसे ही कॉल उठाया तो फोन कट गया। सीमा फिर सोने ही जा रही थी कि उसी अनजान नंबर से फिर से कॉल आया, लेकिन दोबारा कॉल उठाते ही वो कट गया। सीमा ने कहा, क्या तमाशा लगा रखा है, हद ही हो गई। तभी फिर से कॉल आया और सीमा ने तुरंत कॉल उठाया। इससे पहले कि वो कुछ बोल पाती, उसे गिरीश की आवाज़ सुनाई थी। सीमा बेटा, मैं, मेरी मदद मेरी मदद कर। ये सुनकर सीमा घबरा गई। उसने कहा, क्या हुआ पापा, आ, आप ठीक तो है ना? गिरीश ने कहा, मेरा मेरा एक्सीडेंट, जल्दी पटरी के पास आओ बेटा। सीमा तुरंत भागी और बिना किसी को बताए रेल पटरी के पास जा पहुंची। वो उसके घर से कुछ ही दूरी पर ही था। वहां जाकर उसने गिरीश को आवाज दी, लेकिन उसने देखा कि वहां पर कोई भी नहीं था। उसने इधर उधर देखा पर कोई भी नहीं था वहां। उसे ख्याल आया कि किसी ने उसके साथ मजाक किया होगा, इसलिए वो वापस अपने घर जाने लगी। लेकिन तभी किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। सीमा डर गई और धीरे से उसने पीछे मुड़कर देखा तभी किसी ने सीधे उसकी आंखों में वार किया और उसकी आंखें फोड़ दी। सीमा जोर से चिल्लाई और चिल्लाते चिल्लाते पटरी पर जा गिरी। इतने में ही एक ट्रेन अचानक से वहां आ गई और उसके ऊपर से गुजर गई। उसकी चीख आसपास गूंजने लगी। उसका शरीर दो हिस्सों में बट गया और आधा हिस्सा न जाने कहाँ गया। अगले दिन जब किरण सीमा को स्कूल जाने के लिए बुलाने गई तो उसने सीमा को कमरे में नहीं पाया। उसने पूरे घर में उसे देखा, लेकिन उसका कुछ नहीं पता चला। तभी उसे गिरीश और संपदा की चीखने की आवाज आई और वो भागी भागी उनके पास गई। उसने देखा कि दोनों पागलों की तरह चिल्ला चिल्ला कर रो रहे थे और बाकी सब बिल्कुल सुन्न होकर खड़े हुए थे। उनके सामने एक आदमी खड़ा हुआ था जो पास के रेलवे स्टेशन पर काम करता था और अखिल के परिवार को अच्छे से जानता था। उसने कहा, मैंने सीमा की आधी कटी हुई बॉडी पटरी पर देखी थी। उसकी हालत बेहद खराब थी, इसलिए उसे घर नहीं ला पाए। आप लोग चलकर देख लीजिए। ये सुनकर किरण के पैरों तले जमीन ही खिसक गई। वो तुरंत उस जगह पर गई जहां सीमा की बॉडी थी और जब किरण ने उसे देखा तो उसका दिल दहल गया। उसकी हालत बिल्कुल उस बकरे की तरह लग रही थी जिसे उसने रात को मशान में देखा था। किसी से उसकी इतनी बुरी हालत नहीं देखी गई। जैसे तैसे करके सीमा का अंतिम संस्कार कराया। पूरा परिवार एक के बाद एक होने वाले हादसे से टूट चुका था। मधु ही सबको संभालने में लगी हुई थी। वहीं किरण को यह नहीं समझ आ रहा था कि सीमा पटरी के पास आखिर करने क्या गई थी। फिर एक रात किरण ने कुछ ऐसा देख लिया जो उसे शायद नहीं देखना चाहिए था। वो रविवार की रात थी। सब लोग अपने कमरे में सो चुके थे, लेकिन किरण अपने कमरे के खिड़की से बाहर की ओर देख रही थी कि तभी उसकी नज़र मधु पर पड़ी, जिसकी साड़ी में खून लगा हुआ था और वो कहीं से आ रही थी। किरण ने सोचा कि वो इतनी रात को कहाँ से आ रही है और वो भी उस हालत में। उसने सोचा कि उसे मधु से पूछना चाहिए, लेकिन फिर उसके मन में ये ख्याल आया कि शायद मधु उसे सच नहीं बताएगी, क्योंकि वो डरते हुए चोरी चुपके आ रही थी। उसने सोचा कि मधु पर नजर रखेगी। फिर मंगलवार की रात को सबके सो जाने के बाद मधु फिर से घर के बाहर गई और इस बार किरण भी उसके पीछे पीछे जाने लगी। वो चुपचाप उसका पीछा करते हुए मशान तक पहुंच गई। मधु मशान के अंदर गई और ये देखकर किरण और ज्यादा डर गई। वो उसके पीछे पीछे गई मशान में, जहां पर किरण ने बकरे को मरा हुआ देखा था। वहीं पर एक और बकरा मरा पड़ा था और उसकी हालत भी पहले बकरे जैसी ही थी। उस समय रात के एक बज रहे थे। मधु उस बकरे के सामने बैठ गई और अजीब से मंत्र का जाप करने लगी। फिर उसने उस बकरे का कलेजा निकाला और पत्ते के ऊपर रख दिया।
आसपास शराब की बोतल थी और ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी को भोग लगा रही हो। वो सब करके वो वापस जाने के लिए निकल गई। किरण छुप कर सब कुछ देख रही थी और उसकी हालत बेहद खराब हो गई थी। उसने कहा, बुआ ये सब कर रही थी। किरण डरते डरते उसके पीछे ही घर आने के लिए चल पड़ी, लेकिन जब किरण उसका पीछा कर रही थी तो उसकी बुआ कोई मंत्र का जाप करते हुए घर जा रही थी। वो माता meldi masani जैसा कुछ बोल रही थी। ये सुनकर किरण तुरंत घर पहुंची और उसने मधु को चुपचाप अपने कमरे में जाते हुए देखा। फिर वो भी अपने कमरे में गई। उसने सबसे पहले इंटरनेट पर मसानी मेल्डी के बारे में रिसर्च किया और जो उसे पता चला वो जानकर उसके होश उड़ गए। उसे पता चला कि मसानी मेल्डी कोई आम मसानी नहीं है। मसानी मेल्डी सारी मनोकामनाएं पूरी कर सकती है। वे डाकनी, शाकनी, भूत, प्रेत, पिशाच जैसी हर शक्ति को बांध सकती है, लेकिन उनका बुरे काम के लिए भी उपयोग किया जा सकता है। वो ऐसी ताकत है जिसे किसी के ऊपर छोड़ दिया जाए तो वो उसे पूरी तरह से बर्बाद कर देती है। उसके घर में कभी सुख शांति नहीं आती और लगातार मौतें होती रहती हैं। मसानी मेल्डी साधना से कोई भी साधक किसी के ऊपर भी काला जादू कर सकता है और उस इंसान को अंदर से तोड़कर रख सकता है। किरण ने कहा, मतलब ये सब जो कुछ भी हो रहा है वो बुआ कर रही है। अरे कोई इतना नीचे कैसे गिर सकता है? अपने भाई के परिवार को ही खा गई। अभी सबको बताती हूँ उनकी सच्चाई। किरण कमरे से बाहर निकलती है और सबको आवाज देकर बाहर बुलाती है। सब नींद में बाहर आते हैं। मधु भी वहां आ चुकी थी। अखिल पूछता है, क्या हुआ किरण, क्यों चिल्ला रही हो? मधु ने कहा, पापा मुझे आपको जरूरी बात बतानी है, मुझे भी अभी इसके बारे में पता चला है। अखिल ने कहा, अरे क्या पता चला बेटी? किरण ने कहा, यही कि हमारे घर में जितनी भी मौतें हो रही हैं या जितनी भी बुरी चीजें हो रही हैं, उनके पीछे मधु बुआ का हाथ है। सबको ये सुनकर बड़ा झटका लगता है और मधु के तो रोंगटे खड़े हो गए। अखिल ने बोला, क्या बोल रही है, मधु दीदी ने क्या किया? मधु बोली, हाँ मैंने क्या किया? अरे मैं तो खुद अपने पति के मौत के सदमे से बाहर नहीं आ पाई हूं, मैं क्या कर सकती हूँ? किरण ने कहा, मैंने सब कुछ देख लिया है कि मशान में जाकर आप क्या करती हैं। पापा ये कोई अजीब सी तंत्र विद्या करती हैं और मैंने उस तंत्र विद्या के बारे में पता किया तो पता चला कि उससे काला जादू किया जा सकता है और जिसके घर में वो विद्या की जाती है वहां लगातार मौतें होती रहती हैं। ये सुनकर सबके दिल दहल गए। संपदा ने कहा, क्या मतलब सीमा की मौत में भी इसी का हाथ है? संपदा का पारा बहुत ऊपर चढ़ गया था। उसने मधु को देखा और पागलों की तरह उस पर झपट पड़ी। उसने उसके बाल पकड़कर खींचे और कहा, अरे क्या बिगाड़ा था हमने तेरा डायन, क्यों खा गई हमारी खुशियां? तुझे रहने के लिए घर दिया, एहसान किया, इतनी मदद की और तूने हमें ही बर्बाद कर दिया।
मधु ने खुद को छुड़ाने की कोशिश की, कोई उनके बीच नहीं आ रहा था, क्योंकि सबको ये जानकर बहुत बड़ा झटका लगा था और सबकी आंखों में खून उतर आया था। मधु ने संपदा को धक्का मार दिया और तुरंत चिल्लाकर बोली, एहसान नहीं किया तुम लोगों ने, मेरा हक छीन लिया बल्कि तुम लोगों ने। तुम्हारी वजह से मेरी पूरी जिंदगी गरीबी में गुजरी। मेरे ही पिता की जायदाद में मुझे ही हिस्सा नहीं दिया तुम लोगों ने, इसलिए किया मैंने ये सब। जब मेरे पति की तबीयत ठीक नहीं थी तब तुमसे पैसे मांगने आई थी मैं, याद है? लेकिन तुम लोगों ने क्या कहा? यही कि दीदी उनके बचने की कोई उम्मीद नहीं है, इसलिए उन पर पैसा खर्च करने का कोई मतलब नहीं है। अरे रत्ती भर मदद नहीं की तुम लोगों ने मेरी, और कहते हो एहसान किया। अरे मेरे पति हर रात तड़पते थे, इसलिए उन्हें उस दर्द से आज़ाद करने के लिए मैंने ही मार दिया। और तब से मैंने कसम खा ली कि तुम लोगों को भी बर्बाद कर दूंगी, तुम्हारी आने वाली सात पीढ़ी को कभी खुश नहीं रहने दूंगी। इसलिए मैंने पहले मयंक की जान ली, तुम्हारा कारोबार बंद कराया, फिर सीमा को भी मैंने ही मारा, और अब अब इस किरण को भी मार दूंगी। देखना तुम लोग, कोई नहीं बचा पाएगा इसे, कोई नहीं। ये कहकर वो तुरंत घर से भाग गई। नरेंद्र ने उसे पकड़ने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो साये की तरह गायब हो गई। उसके जाने के बाद सबको लगा कि अब शायद उनके साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा, लेकिन ये उनकी गलतफहमी थी, क्योंकि उसके बाद से किरण के साथ अजीब से हादसे होने शुरू हो गए। किरण अपने कमरे में आराम से सो रही थी कि तभी घड़ी में बारह बज गए और अचानक से उसके कमरे के खिड़की को कोई जोर जोर से पीटने लग गया, जिसकी आवाज़ से वो डर के उठ गई। वो खिड़की के पास गई और उसने डरते हुए खिड़की खोली, लेकिन वहां पर कोई भी नहीं था। ये देखकर उसके पसीने छूट गए। उसने खिड़की बंद की और वापस मुड़ी कि तभी उसे ऐसा लगा जैसे कि कोई कमरे के कोने में खड़ा हुआ है। उसने कहा, को, को, कौन है? किरण को बेहद डर लग रहा था। वो कांप रही थी कि तभी उसे एक आवाज सुनाई दी, किरण, अपनी बहन से नहीं मिलोगी? वो आवाज सुनकर किरण के होश उड़ गए। वो आवाज सीमा की थी। किरण ने कहा, सीमा, ये ये, ये नहीं हो सकता। किरण तुरंत अपने कमरे के बाहर जाने के लिए भागी, लेकिन तभी कमरे के कोने में जो भी था वो गायब हो गया। किरण रुक गई। उसने कहा, ये वहम था या सच, पता नहीं। रात काफी हो गई थी। उसे लगा कि यह उसका वहम है, इसलिए उसने किसी को भी नहीं बताया और चुपचाप जाकर पलंग में बैठ गई। फिर यह किस्सा एक हफ्ते तक चलता रहा। हर रात ठीक बारह बजे किरण के कमरे की खिड़की को कोई पीटता था और उसे कमरे में किसी का साया दिखाई देता था और हमेशा सीमा की आवाज़ सुनाई देती थी।
जब उससे बर्दाश्त नहीं हुआ तो उसने ये सब बात अखिल को बताई और उसने कहा कि ये सब मधु की वजह से हो रहा होगा। सबने उसे सलाह दी कि उन्हें किसी अच्छे तांत्रिक या अघोरी से मिलना चाहिए। इसलिए अखिल किरण को लेकर हरियाणा चला गया, जहां वो एक अच्छे अघोरी को जानता था। ठीक रात के समय में वो हरियाणा के एक शमशान में पहुंचे, जहां पर एक अघोरी बैठे हुए तपस्या कर रहे थे। अखिल ने उनसे बात की और उन्हें सारी बातें बताई, जिसके बाद उन्होंने कहा, माता मेलडी का काट करना मेरे लिए नामुमकिन है, क्योंकि उनका काट सिर्फ वही कर सकता है जिसने उन्हें सिद्ध किया है। अखिल ने कहा, बाबा मेरी बेटी की जिंदगी का सवाल है, अरे कुछ तो तरीका होगा जिससे इसकी जान बच जाए। किरण ने कहा, बाबा हर रात मुझे डर लगता है कि अगले ही पल वो मुझे मार डालेगी, कुछ कीजिए बाबा। तो अघोरी ने कहा, देखो मैं नहीं जानता कि ये उपाय काम करेगा या नहीं, लेकिन मैं मसानी धुतनी की साधना करके तुम्हारी ये तकलीफ दूर करने की कोशिश करूंगा। माता धुतनी भी एक मसानी है जो सभी मसानियों से अधिक तीव्र गति से चलती हैं और जल्दी इच्छाएं पूरी करती हैं। मैंने उनकी सिद्धि की है और हर रोज उनकी पूजा करता हूँ। उम्मीद है वो मेरी प्रार्थना जरूर सुनेंगी। इनकी साधना कृष्ण पक्ष में की जाती है और तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि आज उनकी साधना करने का उचित समय है, क्योंकि आज बुधवार भी है। ये अनुष्ठान एकांत में करूंगा, इसलिए मेरे आते तक तुम्हें यहीं बैठे रहना होगा। ये कहकर वो उठ गए और माता धुतनी के स्थान पर गए, जो कि एकांत कमरे में बनाया गया था। वो काले कंबल का आसन बिछाकर पूर्व दिशा की ओर मुंह करके बैठ गए और सबसे पहले अपने सामने एक सरसों के तेल का दीपक जलाया, साथ ही सुगंधित धूप भी जला दी। इसके बाद उन्होंने एक पत्ते के ऊपर एक जोड़ी बूंदी के लड्डू, एक जोड़ा सुपारी, काली चुनरी में लपेट कर रखा नारियल, पांच बतासे, काजल का टीका लगाकर रख दिया। फिर उनके सामने पांच लौंग, पांच छोटी इलायची रख दी और रुद्राक्ष की माला से ग्यारह माला मंत्र जाप करने लगे। काफी समय तक मंत्र जाप करने के बाद उन्होंने लड्डू को पकड़ा और खाली मैदान की ओर चल दिए। वहां पर उन्होंने आसपास देखा और जब उन्हें लगा कि वहां कोई नहीं है तो उन्होंने उस लड्डू को वहीं रख दिया और वापस आ गए। फिर वापस आकर उसी आसन पर बैठ गए और ध्यान लगाने लगे। वहीं दूसरी ओर किरण और अखिल उनका इंतजार कर रहे थे। करीब दो घंटे के बाद उन्होंने देखा कि अघोरी वापस आ रहे हैं। अखिल ने पूछा, क्या हुआ बाबा, कोई उपाय मिला? अघोरी ने उसे कुछ तावीज दिए और कहा, ये अपने परिवार के हर एक सदस्य को पहना देना। माता धुतनी की आज्ञा से तुम्हें ये तावीज दे रहा हूँ। जब तक ये तावीज तुम लोगों के गले में होगा तब तक तुम सब जीवित रहोगे। लेकिन ये meldi masani का काट नहीं है, बस उनसे बचने की कोशिश है। अगर ये तावीज गले से निकला तो तुम्हारी बहन किसी के साथ कुछ भी कर सकती है।
अखिल ने कहा, शुक्रिया बाबा, ये तावीज़ हम कभी नहीं निकालेंगे। ये कहकर अखिल और किरण घर आ गए। तावीज़ पहनने के बाद किसी के साथ कोई भी घटना नहीं घटी, सब कुछ ठीक चल रहा था। दोस्तों, अब आपको लग रहा होगा कि फिर सब कुछ ठीक हो गया होगा, लेकिन ऐसा नहीं था। जब भी किरण उस तावीज़ को निकालती, उस रात उसे ठीक बारह बजे वही साया दिखाई देता था और सीमा की आवाज़ सुनाई देती थी, जो उसे इतना डरा देती थी कि वो अपनी जान लेने पर भी आतुर हो जाती थी। कहानी के शुरुआत में किरण के साथ जो कुछ भी हो रहा था वो इसलिए क्योंकि उस दिन उसने गलती से अपना तावीज़ निकाल कर रख दिया था। उस रात उसे सिर्फ साया ही नहीं बल्कि सीमा की आधी कटी हुई बॉडी चलते हुए भी दिखाई दी, जिसकी वजह से उसने डर के मारे अपना सिर दीवार पर मारना चालू कर दिया। वो तो उसकी किस्मत अच्छी थी कि सुलेखा और बाकी लोग उसके कमरे में सही समय पर आ गए और उसे रोक लिया। उन्होंने उसे फिर से तावीज़ पहनाया और सारी चीजें वापस से रुक गई। लेकिन मधु ने जो काला जादू उसके ऊपर किया था वो बड़ा ही भयानक था। किरण हमेशा उस तावीज़ को ध्यान से पहना करती थी और वो तावीज़ ही उसके जिंदा रहने का सहारा बन गया था। किरण को अपनी पूरी जिंदगी इसी एक तावीज़ के सहारे बिताना पड़ रहा था। कई सालों के बाद भी किसी को भी मसानी मेलडी का तोड़ नहीं मिला और वो लोग ऐसे ही अपनी जिंदगी जीते रहे। तो दोस्तों, ये कहानी यहीं पर समाप्त होती है। उम्मीद है कि आपको ये कहानी जरूर पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड नाइट।